भारत में अगर समान नागरिक संहिता का कानून लाया जाए तो उसमें क्या कुछ होना चाहिए, इस पर विधि आयोग ने अगले तीस दिन में सबकी राय मांगी है। इसके लिए आयोग ने एक ईमेल आईडी भी जारी की है जिस पर सुझाव भेजे जाने हैं। ईमेल है member secretary dash L C I at the rate of government dot in.
ये तो देखिए संविधान की सेक्शन सैंतीस जो है, directive principle of state policy, उसी में जो नीति निर्देशक सिद्धांत है उसी में इस बात की अनुशंसा की गई है कि सरकार को इस बात का प्रयास करना चाहिए कि देश के अंदर Uniform Civil Code लागू किया जाए।
दरअसल समान नागरिक संहिता को लेकर विवाद पुराना है। संविधान में इसे नीति निर्देशक तत्वों में शामिल किया गया है, यानी इसे तब लागू किया जाना चाहिए जब समाज में इसके लायक माहौल बन गया हो। फिलहाल अलग-अलग धर्मों के अलग-अलग पर्सनल लॉ हैं। शादी, तलाक या उत्तराधिकार जैसे मामलों में सबके अपने-अपने कानून चलते हैं। लेकिन हिंदूवादी संगठनों, खासकर संघ परिवार की मांग है कि देश में समान नागरिक संहिता लागू की जाए। अल्पसंख्यक समुदाय का एक बड़ा तबका इसे अपनी पहचान पर हमले की तरह देखता है। बहुत सारे लोगों की राय है कि भारतीय रीति रिवाजों की विविधता बनी रहनी चाहिए। बीजेपी लंबे समय से समान नागरिक संहिता को अपने मूल एजेंडे पर रखा है। राम मंदिर और अनुच्छेद 370 के अलावा ये उसका तीसरा सबसे बड़ा मुद्दा रहा है। उत्तराखंड में सरकार इस पर एक कमेटी भी बना चुकी है। विपक्ष कह रहा है कि विधि आयोग को सरकार की कठपुतली नहीं बनना चाहिए। नागरिक संहिता को लेकर विधि आयोग ने सुझाव मांगे हैं लोगों से।
मैं समझता हूं कि जो विधि आयोग, जो बाईसवां संभवतः विधि आयोग है, उसको सुझाव मांगने से पूर्व इक्कीसवें विधि आयोग को पढ़ना चाहिए था ना। आप अपने इन हाउस डॉक्यूमेंट को अगर नहीं पढ़ते हैं और सरकार के डॉग विसल पॉलिटिक्स का इंस्ट्रूमेंट बन जाते हैं, उपकरण बन जाते हैं, तो आपके विजडम पर भी संदेह होता है। पूरी दुनिया डाइवर्सिटी के रिस्पेक्ट की ओर बढ़ रही है। मैं तो सिर्फ कहूंगा विधि आयोग को कि आप सरकार के हाथों का पपेट की तरह व्यवहार मत करिए, अपने पुराने दस्तावेज पढ़िए, वस्तु स्थिति का आकलन करिए।
Parliament is there.
संसद ही संप्रभु निकाय है और हमारे लोकतंत्र का भी सबसे बड़ा निकाय है।
Parliament is a sovereign uh, body and uh, the highest supreme body in our democracy.
संसद को ही ऐसी पॉलिसी में फैसला लेना चाहिए।
Parliament should discuss and debate and decide on uh, such policy matters.
वहीं कांग्रेस के महासचिव जयराम रमेश ने एक बयान जारी कर कहा है कि इक्कीसवें विधि आयोग ने इस विषय की विस्तृत और व्यापक समीक्षा करने के बाद पाया कि समान नागरिक संहिता की न तो इस स्टेज पर आवश्यकता है और न ही वांछित। ऐसे में अभी इस मुद्दे का हवा देने का प्रयास मोदी सरकार के ध्रुवीकरण के एजेंडे को आगे बढ़ाने और स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही उनकी विफलताओं से ध्यान भटकाने के लिए है।
यह बात सतह पर बहुत अच्छी लगती है कि देश में हर नागरिक के लिए एक ही कानून होना चाहिए, लेकिन हर देश अपने सामाजिक सांस्कृतिक मूल्यों को ध्यान में रखकर अपने लिए नए कानून लाता है। समान नागरिक संहिता पर बिल्कुल बात होनी चाहिए, लेकिन इस तरह की कि कुछ संप्रदायों को यह न लगे कि इसे राजनीतिक औजार के तौर पर इस्तेमाल कर उनके पहचान पर चोट की जा रही है।